हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप MS Office 2019 कैसे डाउनलोड करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले क्या करिए, कंट्रोल पैनल को ओपन कर लीजिए। कंट्रोल पैनल ओपन होने के बाद यहाँ पे आप आ जाइए। सबसे पहले यहाँ पे प्रोग्राम एंड इंस्टॉलिंग पे आप क्लिक कर लेना और यहाँ पे प्रोग्राम एंड फीचर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे आपका आ जाएगा जो भी आप में MS Office install है उसको क्या करेंगे, हम अनइंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ से हमें इसे राइट क्लिक करके यहाँ पे यस करके और यहाँ पे अनइंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे तो ये अनइंस्टॉलिंग होने लगेगा। ये जो हम बता रहे हैं पूरा जेन्युइन तरीका बता रहे हैं, आप फ्री में इंस्टॉल कर सकते हैं MS Office 2021 को। तो यहाँ से क्लोज़ करके हम बाहर आते हैं। तो यहाँ से भी हमने क्लोज़ कर दिया इसको। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ से हमने एक क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है। इसको हम मैक्सिमाइज़ कर लेते हैं यहाँ से मैक्सिमाइज़ करके। अब यहाँ पे हम सर्च करेंगे ऑफिस डेवलपमेंट टूल और यहाँ पे सबसे पहले यही आ जाएगा download office डेवलपमेंट टूल। तो यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। तो आप स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ से आपको यहाँ पे दिख जाएगा ऑफिस डेवलपमेंट टूल और यहाँ पे लैंग्वेज जो है इंग्लिश हमने रखा है और डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे, ये डाउनलोड हो जाएगा तुरंत क्योंकि ये three point six M B का है। तो यहाँ से हमने ये डाउनलोड कर लिया है। अगर आप चेक करना चाहते हैं तो शो फोल्डर कर लेंगे जहाँ पे डाउनलोड हुआ है। तो यहाँ से हमने इसको चेक कर लिया और यहाँ पे आप आ जाओगे। यहाँ पे इसको हम पहले राइट क्लिक करके एक कॉपी बना लेते हैं। तो इसकी एक कॉपी कर लिए हैं। अब यहाँ से हम डायरेक्टली डेस्कटॉप पे आ जाएंगे सब कुछ कट करके और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। आप कंट्रोल we भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे पेस्ट करने के बाद अब एक न्यू इसी डेस्कटॉप पे हम फोल्डर क्रिएट करेंगे। तो राइट क्लिक करके आप न्यू पे आ जाना और यहाँ पे फोल्डर, फोल्डर पे जो भी आप नाम रखना चाहते हैं वो भी आप नाम रख सकते हैं। तो हमने ऑफिस 2021 इसका नाम रख दिया है। यहाँ पे ओके कर देंगे तो ये बन जाएगा। एक फोल्डर ये बन गया है। अब जो हमने वो डाउनलोड किया था इसको डबल क्लिक करके ओपन करेंगे। तो यहाँ से हमने इसको ओपन कर लिया और यहाँ पे यस पूछेगा, इसको यस कर देना। और यहाँ पे जो भी टर्म है कंडीशन इसको क्लिक करके हम कंटिन्यू करके आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे जो भी आपने फोल्डर बनाया, जहाँ पे भी बनाया, हमने डेस्कटॉप पे बनाया था तो डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लिए और यहाँ पे ऑफिस 2021 था तो इसको सेलेक्ट करके ओके कर देंगे। तो इसमें क्या होगा, वो फाइल जो भी उसकी होगी एक्सट्रैक्ट हो जाएगी इस फोल्डर में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक्सट्रैक्ट फाइल इसमें हो चुकी है इस फोल्डर में। तो यहाँ से हम ओपन करेंगे। यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो कॉन्फ़िगरेशन 2000 ऑफिस 21 का। इसी पे आप क्या करना है, क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद आप नीचे आके शिफ्ट बटन को होल्ड करके, यानी शिफ्ट बटन प्रेस करके आप क्या करिए, राइट क्लिक करना। तो यहाँ पे आपके सामने एक ओपन होगा PowerShell Window, इस पर आप क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद इस तरह एक आपका रन कमांड वाला बॉक्स आ जाएगा, PowerShell Window ओपन हो जाएगी। इसमें क्या करना, आपको हम एक कोड दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, आप डायरेक्टली उसे कॉपी कर लेना। अगर आप टाइप करेंगे तो भी वो हो जाएगा। तो आप वहाँ पे हम डिस्क्रिप्शन में एक कोड को ही टाइप कर देंगे जो यहाँ पे हम पेस्ट कर रहे हैं, तो आप वहाँ से कॉपी करके भी यहाँ पे आप डायरेक्टली पेस्ट कर सकते हो। तो यहाँ से इसको हमने एक कॉपी कर लिया, नोटपैड का ये टेक्स्ट है। इसको कॉपी करने के बाद हम क्या करेंगे, फिर उसी PowerShell Window में आके इसको पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद इंटर जैसे प्रेस करेंगे तो ये थोड़ा सा लोड लेगा और आपका इंस्टॉलेशन होना स्टार्ट हो जाएगा। आपके वो इंटरनेट पे स्पीड पे निर्भर करता है किस टाइप का आपका इंटरनेट स्पीड है, और लगभग इसमें आपका एक जी बी से ज़्यादा डेटा जा सकता है। तो आप जब भी इंस्टॉल करिए आपके पास डेटा होना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा ये लोड ले रहा है और यहाँ पे देखिए इंस्टॉलेशन होना स्टार्ट हो गया है। और ये जो भी आपका नेट स्पीड होगा उस पर निर्भर करेगा कितने जल्दी इंस्टॉलेशन हो जाएगा। तो यहाँ पे अभी देखिए यहाँ पे लगभग पूरा होने वाला है, थोड़ा टाइम ले रहा है, तो आप वेट कर लेना है। और देखिए यहाँ पे इंस्टॉलेशन इज़ फिनिश्ड, यानी सक्सेसफुली हमारा इंस्टॉलेशन हो चुका है। और आप अब यहाँ पे क्लोज़ भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इस टाइप से दिखा भी रहा है, your all set office installation now. Close करके हम बाहर आ जाएंगे, सबको इसको भी क्लोज़ कर देंगे और थोड़ा सिस्टम को रिफ़्रेश कर लेते हैं। राइट क्लिक करके आप रिफ़्रेश कर लीजिए। और यहाँ पे फिर से अब हम इसको ओपन करके देखते हैं कि जो हमने MS Office download किया यानी इंस्टॉल किया वो है कि नहीं, काम कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ से एक्सेल हम ओपन कर लिए, यहाँ से एक्सेल ओपन हो गया है। ओपन होने के बाद अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी टर्म एंड कंडीशन है इन सबको हम लाइसेंस एग्रीमेंट को एक्सेप्ट कर लेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हो और यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट इसको भी हम नेक्स्ट करके प्राइवेसी को नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ से हम इसको भी नेक्स्ट कर लिए। अब यहाँ पे ब्लैंक वर्कबुक दिया है, यानी सारे फार्मूले भी दिया है, तो आप परफेक्टली यूज कर पाएंगे। और यहाँ पे अकाउंट में अगर आप आके चेक भी करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रोफेशनल प्लस 2021 का है, तो यानी ये पूरा अपडेटेड वर्जन है। आप इसमें क्या कर सकते हैं, पूरा परफेक्टली यूज कर सकते हैं जो भी सारे फार्मूले होते हैं।
तो आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने एक ब्लैंक वर्क बुक लिया और इसमें आप जो भी फार्मूले यूज नहीं कर पा रहे थे उसको आप नॉर्मली यूज कर पाएंगे। और ऐसी वीडियो देखने के लिए प्लीज़ गाइज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक करो। Thank you. जय हिंद, जय भारत।